हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं इलेवेंथ क्लास का एक बहुत ही छोटा सा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेज़रमेंट से रिलेटेड। और उस मेज़रमेंट में हम देखेंगे प्रिसीजन क्या होता है और एक्यूरेसी क्या होता है, यानी कि precise value and accurate value. देखिए, जब हम कोई काउंटेबल चीज़ ख़रीदते हैं, जैसे आप मान लीजिए आपने पेन ख़रीदा तो आप कहोगे कि जो है मुझे टेन पेन दे दीजिए, तो वो आपको काउंट करके दस दे देगा। अगर आप केले ख़रीदने जाते हो, बनाना ख़रीदते हो, तो भी आप काउंट करके लेते हो। लेकिन हमारे पास कुछ ऐसी वैल्यूज़ होती हैं जिनको हम एग्जैक्टली मेज़र नहीं कर सकते, काउंट नहीं कर सकते, उनके लिए हम मेज़रमेंट की हमें ज़रूरत पड़ती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपने कोई लोन ले लिया, आ, कोई एरिया है और उस एरिया की लेंथ, जैसे एरिया आपका लोन का ही हो गया या पार्क का हो गया, तो उसकी जो लेंथ है वो है आपकी 10.5 मीटर। इन डेफिनेशन को समझने से पहले हम इस एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे, ठीक है। और इसके लिए आपने डिफरेंट मेज़रमेंट किए, तो जैसे डिफरेंट पर्सन हैं, ये अपने हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट मेज़रमेंट कर रहे हैं। फर्स्ट पर्सन है उदय, और इसने जब इस लोन के लिए मेज़रमेंट किया तो फर्स्ट टाइम मेज़रमेंट की वैल्यू 10.3 आई है, सेकंड टाइम 10.4, फिर 10.5 है, फिर 10.6 है और फिर पांचवी बार आई है 10.7। और जब इन सारी वैल्यूज़ का अगर आप एवरेज निकालोगे तो एवरेज वैल्यू आ जाएगी 10.5 मीटर। सेम ऐसे ही सेकंड पर्सन है जय, और इसने भी इस लोन की मेजरमेंट की तो इसकी लेंथ जो मेज़र की है वो यहाँ पे 10 मीटर, 10.1 मीटर, 10.2, 10.2 और 10.2 मीटर, तो यहाँ पे इसका एवरेज आया है 10.2 मीटर। थर्ड पर्सन है राधा, और ये भी ऐसे ही डिफरेंट टाइप से इस लेंथ को मेज़र करती है five time, 10.1, 3, 10.5, 10.7, 10.9 और इसका एवरेज आता है 10.5 मीटर। तो आप इन सब में देखिए कि जो फर्स्ट पर्सन है उदय, इसका जो एवरेज है वो किसके नज़दीक है, एक्यूरेट वैल्यू के, एक्चुअल वैल्यू के नज़दीक है। यानी कि उदय का जो मेज़रमेंट है वो एक्यूरेट भी है और प्रिसाइज भी है, ठीक है। सेकंड पर्सन है जय, इसका जो एवरेज मेज़रमेंट है वो है 10.2, ये आपकी जो एक्चुअल लेंथ है उसके इक्वल तो नहीं है, लेकिन जब भी जय ने मेज़रमेंट किया है तो मैक्सिमम टाइम इसकी वैल्यू 10.2 मीटर ही आई है, यानी कि ये वैल्यू एग्जैक्ट नहीं है, लेकिन जो मेज़रमेंट है वो एक दूसरे के क्लोज़ हैं। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे ये वैल्यू प्रिसाइज है, एक्यूरेट नहीं है, लेकिन कैसी है, प्रिसाइज। तो हमने क्या लिख दिया कि जय का जो मेज़रमेंट है वो, अ, एक्यूरेट नहीं है लेकिन प्रिसाइज है। क्लियर। जब हम थर्ड पर्सन की बात करते हैं तो यहाँ पे भी देखिए जो एवरेज वैल्यू है वो 10.5 है और वो बाय चांस इस एक्चुअल वैल्यू के नज़दीक है, बिल्कुल एक्चुअल वैल्यू है, ठीक है। तो यहाँ पे जो डिफरेंट वैल्यू हैं वो एक दूसरे के क्लोज नहीं है, वो एक दूसरे के क्लोज नहीं है, लेकिन इनका एवरेज जो है वो क्लोज है आपका एक्चुअल वैल्यू के। मीन्स टू से that यहाँ पे जो मेज़रमेंट है वो एक्यूरेट है, लेकिन यहाँ पे प्रिसिशन नहीं है। तो हम यहाँ मेंशन कर देंगे कि जो राधा का मेज़रमेंट है वो गुड है लेकिन प्रिसाइज नहीं है। क्लियर। तो इस एग्जाम्पल से आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा कि एक्यूरेसी क्या होती है और प्रिसिशन क्या होता है। तो चलिए मैं आपको एक बार डेफिनेशन भी समझा देती हूँ, आपको खुद ही समझ आ गया होगा। तो एक्यूरेट किसको कहते हैं? एक्यूरेट होता है जब आपकी average value, when average value of different measurement is close to actual value. जब आपकी डिफरेंट मेजरमेंट की एवरेज वैल्यू एक्चुअल वैल्यू के क्लोज होती है तो हम उसको बोलते हैं एक्यूरेट। क्लियर। नेक्स्ट है, नेक्स्ट डेफिनेशन प्रिसाइज, यानी कि जब आपकी डिफरेंट मेजरमेंट एक दूसरे के क्लोज होती हैं बट एक्चुअल वैल्यू के क्लोज नहीं होती। When different measurement close to each other but not close to actual value, तो उसको हम क्या कहेंगे? प्रिसाइज। क्लियर? तो मेरे ख्याल से आपको एक्यूरेट और प्रिसाइज की बिल्कुल सही से डेफिनेशन समझ में आ गई होगी। एक और बात आप इसमें ध्यान रखेंगे कि कोई भी मेज़रमेंट जो आपका एक्यूरेट होता है, कोई भी मेज़रमेंट जो आपका एक्यूरेट होता है वो आपका प्रिसाइज हो सकता है। जो आपका मेज़रमेंट एक्यूरेट है वो आपका प्रिसाइज हो सकता है, लेकिन ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि जो आपकी प्रिसाइज वैल्यू हो वो एक्यूरेट हो। ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि जो आपकी प्रिसाइज वैल्यू हो वो एक्यूरेट हो। इसको भी एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। फॉर एग्जांपल, आप किसी शॉपकीपर के पास जाते हैं और आप उसको बोलते हैं कि मुझे टू के जी राइस चाहिए, चावल। और वो शॉपकीपर क्या करता है, गलती से बाय मिस्टेक वो टू के जी की बजाय वन के जी आपको मेज़र कर देता है। तो वो वन के जी राइस आपको मेज़र कर रहा है, वो जितनी बार भी मेज़र करेगा प्रिसाइज वैल्यू आएगी, वन के जी ही मेज़र करेगा, उसकी वैल्यू प्रिसाइज होगी। लेकिन आपको तो टू के जी चाहिए थे ना, तो उसका मेज़रमेंट प्रिसाइज तो है लेकिन एक्यूरेट नहीं होगा। क्लियर? और इस तरीके से जो उसकी मिस्टेक हुई है, जो, अ, टू के जी की बजाय शॉपकीपर ने मेज़रमेंट वन के जी का किया है, तो इस तरीके की मिस्टेक्स को जो है वो हम बोलते हैं सिस्टमेटिक एरर। क्या कहेंगे? Systematic error. तो ये छोटा सा टॉपिक था प्रिसिशन और एक्यूरेसी का, और एक एग्जाम्पल के थ्रू मैंने आपको समझाया है। I hope ये आपको समझ आया होगा। अगर ये टॉपिक आपको समझ आ जाता है तो आपके लिए सिग्निफिकेंट फिगर को समझना बहुत इजी रहेगा। Thank you.